तो हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल चाल, आप देख रहे हो online education hub, myself Abhinay Chaudhary. आप सभी का स्वागत करते हैं आपकी ONLINE EDUCATION HUB चैनल में। दोस्तों आज के बताना चाह रहे हैं अपने patna university से patna university में जबकि एडमिशन होने वाली है, आखिर आपकी ये जो नामांकन होने वाली है आप सभी के यूजी कोर्सेज में, तो आखिर नामांकन के लिए आपको इंट्रेंस टेस्ट देना होगा। तो आखिर इंट्रेंस टेस्ट में किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे दोस्तों, बात करेंगे इंट्रेंस का एग्जाम का पैटर्न क्या होता है आपकी इस patna university का, ये सारी जानकारी हम आपको आज के में बताने जा रहे हैं। तो वीडियो पसंद आएगा तो लाइक करिएगा, चाहे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। दोस्तों चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं, आपको बताते हैं patna university की तरफ से यूजी के रेगुलर और वोकेशनल का क्या है आखिर एंट्रेंस एग्जाम का पैटर्न।
अगर आपको भी गवर्नमेंट जॉब्स और प्राइवेट जॉब्स का अपडेट चाहिए तो गाइस उसके लिए आप हमारे इस YouTube channel online education hub को सब्सक्राइब करें और बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करें। प्रेस करने के बाद आपको ऑल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है ताकि हमारे चैनल पे जो भी गवर्नमेंट जॉब्स और प्राइवेट जॉब्स और आईटीआई और अप्रेंटिस से रिलेटेड जो भी नई अपडेट्स आए वो सबसे पहले आपको मिले। हमारे चैनल पे गाइस आपको ITI, government job, private job, exam result सारे अपडेट्स आपको देखने को मिलेंगे हमारे इस चैनल पे। तो गाइस हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। तो गाइस चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो।
तो फ्रेंड्स आपको पढ़ने को जा रहे हैं यहाँ पर कि patna university प्रशासन ने नामांकन के लिए होने वाली प्रवेश परीक्षा का पैटर्न जारी कर दिया। PUCET जिसे नाम दिया जाता है, patna university का कॉमर्स एंट्रेंस टेस्ट होता है। पहले अनिवार्य पेपर में 60 अंकों के लिए 60 प्रश्न, ठीक है। दूसरे पेपर, दो पेपर का एग्जाम होगा। पहला पेपर में 60 अंकों के लिए 60 प्रश्न और दूसरे पेपर में 40 अंकों के लिए 40 प्रश्न पूछे जाएंगे, यानी 100 मार्क्स का 100 क्वेश्चन होगा। वही दोस्तों आप थोड़ा डिटेल में बता दूं कि patna university, पटना विश्वविद्यालय में नामांकन के लिए आवेदन प्रक्रिया अभी जारी है। इस बीच patna university प्रशासन ने नामांकन के लिए होने वाली प्रवेश परीक्षा का पैटर्न जारी कर दिया। patna university common entrance test, जिसे हम, हम और आप PUCET के नाम से जानते हैं, के नोडल पदाधिकारी व बीएन कॉलेज के प्राचार्य डॉक्टर राजकिशोर प्रसाद ने बताया कि रेगुलर पाठ्यक्रम में नामांकन के लिए जो प्रवेश परीक्षा होगी उसमें प्रश्न पत्र के 4 पेपर होंगे। समझ रहे दोस्तों, 4 पेपर का आपको एग्जाम देना है रेगुलर पाठ्यक्रम में जो होगा। इससे पहले paper general awareness, general aptitude और न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड, देख पा रहे हो, यानी जनरल अवेयरनेस जीए और जनरल एप्टीट्यूड देख पा रहे हो न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड से संबंधित होगा। यह हिस्सा सभी के लिए अनिवार्य होगा। इसमें 60 अंकों के 60 प्रश्न पूछे जाएंगे, जबकि दूसरा पेपर इलेक्टिव होगा। देख पा रहे हो, इसके 3 हिस्से होंगे। इसमें ग्रुप बी सामाजिक विज्ञान व ह्यूमैनिटीज़ के छात्रों के लिए होगा, जबकि ग्रुप सी विज्ञान व ग्रुप डी वाणिज्य के छात्रों के लिए होगा। इस पेपर में 40 अंक के 40 प्रश्न पूछे जाएंगे। दोस्तों और आगे पढ़ने को मिल रही है अपडेट कि वोकेशनल में 8 पाठ्यक्रमों में होगा नामांकन। देख पा रहे प्रोफेसर प्रसाद ने बताया कि स्नातक स्तर पर 8 वोकेशनल पाठ्यक्रमों में नामांकन PUCET के तहत ही होगा। देख पा रहे यूजी के रेगुलर वोकेशनल कोर्सेज दोनों में पटना से एडमिशन लेना चाहते हो आप, तो इसमें B B A, B C A, B S C biotechnology, B A in functional English, B S C environmental science, B M C, bachelor of social work, self financing BCom शामिल है। इन पाठ्यक्रमों के लिए भी जो प्रवेश परीक्षा होगी उसमें पहला पेपर, और ध्यान दो दोस्तों, पहला मैंने बताया वो यूजी रेगुलर वालों के लिए मैंने बताया B B C B com, दूसरा मैं बता रहा हूँ इंटरेस्ट टेस्ट पैटर्न, ये दोस्तों वोकेशनल वालों के लिए, जैसा कि अभी आपने ऊपर मैं नाम से मैंने आपको बताया। देख पा रहे हो इन पाठ्यक्रमों के लिए जो प्रवेश परीक्षा होगी उसमें दोस्तों पहला पेपर आपका जनरल अवेयरनेस का होगा, जनरल अवेयरनेस, दूसरा जनरल एप्टीट्यूड का देना होगा और न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड से संबंधित होगा। यह हिस्सा सभी के लिए अनिवार्य है, यानी सभी को देना है आपको जिसमें कोर्स में एडमिशन लेनी है, यानी इसमें साठ अंकों के साठ प्रश्न पूछे जाएंगे दोस्तों, ये सभी सेक्शन को मिलाकर। और जबकि दूसरा पेपर होगा दोस्तों इलेक्टिव होगा, ठीक है, इसके तीन हिस्से होंगे इलेक्टिव वाले के, देख पा रहे हो। ग्रुप, इसमें ग्रुप बी सामाजिक विज्ञान व ह्यूमैनिटीज़ के छात्रों के लिए होगा, जबकि ग्रुप सी विज्ञान विज्ञान और ग्रुप डी वाणिज्य के छात्रों के लिए होगा। जो जिनका पेपर है सब्जेक्ट पेपर आएगा, ठीक है, सब्जेक्ट रिलेटेड आपका जो भी पेपर है उससे अकॉर्डिंग पूछा जाएगा। इस पेपर में चालीस अंक के चालीस प्रश्न पूछे जाएंगे आपके जो भी पेपर्स थे प्रीवियस ईयर पेपर्स। तो पढ़ने को मिला कि इंट्रेंस टेस्ट में फर्स्ट पेपर होगा कॉमन और सेकंड पेपर होगा इलेक्टिव। अब दोस्तों ये बताते हैं आप सभी का एग्जाम, आप सभी का एडमिशन कैसे होगा, वो देखो ध्यान से दोस्तों, जो कि एंट्रेंस एग्जाम से होने वाला है। दोस्तों पढ़ने को मिल रहा है यहाँ पर कि जो छात्र दोनों कोर्स में आवेदन करना चाहते हैं वे कर सकते हैं, लेकिन उन्हें दोनों ही परीक्षाओं में बैठना होगा। दोनों ही परीक्षाओं के बाद अलग अलग मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी, उसी के अनुसार नामांकन लिया जाएगा। दोनों ही परीक्षाओं का फर्स्ट पेपर तो कॉमन होगा, वही सेकंड पेपर इलेक्टिव होगा। जो छात्र जिस विषय के लिए आवेदन करेंगे उन्हें वही पेपर का चयन करना होगा। और बताते हैं आगे, उसी विषय में देनी होगी परीक्षा जिससे इंटर आपने पास की। नामांकन के लिए दोस्तों कुल सौ अंकों की परीक्षा होगी। पहला पेपर जीए शॉर्ट में बताता हूँ, ग्रुप ए चालीस अंकों का कॉमन होगा, वही elective paper group B, group C और ग्रुप डी यानी आर्ट्स, साइंस और कॉमर्स आठ अंकों की होगी। वोकेशनल कोर्स में भी इसी प्रकार फर्स्ट पेपर ग्रुप ए चालीस अंक और ग्रुप बी सी डी साठ अंकों के होंगे। और वोकेशनल कोर्स के साइंस के छात्र आर्ट्स स्ट्रीम के वोकेशनल विषयों का चयन करने के लिए स्वतंत्र है, लेकिन परीक्षा उन्हें भी उसी स्ट्रीम में देनी होगी जिससे उन्होंने इंटर पास किया था, समझे। वोकेशनल कोर्स में कुल आठ विषय होते हैं, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया, बीसीए संबंधित सभी ये सभी विषय है। अब बताते हैं आपको एग्जाम कैसे होगा। पर पर दोस्तों ओएमआर सीट पर आपको ली जाएगी परीक्षा। जी दोस्तों इंट्रेंस टेस्ट में सभी प्रश्न आपको ऑब्जेक्टिव होंगे, यानी बहुविकल्पी होंगे, आपको उसके लिए ऑप्शन मिलेगा और इंटर के Syllabus पर ही आधारित होंगे। ओएमआर सीट पर उनका उत्तर देना होगा। नोडल पदाधिकारी वो बीएन कॉलेज देख पा रहे हो कि प्राचार्य ने बताया कि इंटर में जिस विषय से छात्र ने परीक्षा पास की थी इंट्रेंस टेस्ट में इलेक्टिव पेपर वे वही चुनेंगे। उदाहरण के लिए आईएससी के छात्र अगर स्नातक में आर्ट्स चुनना चाहते हैं तो चुन सकते हैं, लेकिन इंट्रेंस टेस्ट उन्हें उसी विषय में देना होगा जिस विषय से उसने इंटर किया था। छात्र उसे देखकर ही आवेदन करेंगे। छात्र चार जून तक आवेदन कर सकते हैं। तो माय डियर फ्रेंड्स, ये थी patna university की यूजी के रेगुलर और वोकेशनल एंट्रेंस एग्जाम पैटर्न। हमने पूरा बता दिया किस प्रकार आखिर patna university में एंट्रेंस एग्जाम होता है, जिस PUCET जिसके द्वारा आप सभी का एडमिशन होता है इस patna university में। दोस्तों ये थी आज की अपडेट। किन्हीं को डाउट हो तो कमेंट करना भूलना। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिए, चाहे चैनल को सब्सक्राइब करिए। दोस्तों मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।